हेलो एवरिवन तो यहां पर आज हम हुमेन फिजॉलोजी स्टार्ट करेंगे हुमेन फिजॉलोजी का चप्टर नंबर वन डेट इस डेट इस डेजेशन एंड अब्सॉप्शन पलांट फिजॉलोजी हमने खत्म की हैं उसके 5 चप्टर अब यहां पर 11th कलास बायाल जी में ह गए हुमेन फिजॉलोजी रहे हुमेन फिजॉलोजी में सेवन चप्टर से हमारे पास एक तो हैं अब्सॉप्शन दूसरा है ब्रीधिंग एक्षैंजचीजिज अप गेसितरा हैं सर्कुलेशन उसके बाद है एक्सीन उसके बाद हैं लोको मोशन पेर टोलंशन एन मॉमें सो यह हमारे पास 7 chapters है human physiology में plant physiology हमने खतम किये उसके 5 units हमने खतम किये है सो यह class 11th का यहां पर last unit है okay okay last unit है okay इसमे 7 chapters है last unit है human physiology इसमे 7 chapters है इसके साथ 11th class biology खतम okay so यहां पर आज हम digestion and absorption के questions करेंगे आप यहां पर देख सकते हो और question number one यहां पर हम start करते हैं आप यहां पर देख सकते हो which of the following term is described human dentition option B is the correct option okay option B यहां पर इसका correct option है so अगर हम यहां पर बात करेंगे अब thickodont condition क्या होती है जो हमारे दांत होते हैं वो यहां पर किसमे embedded होते हैं जो हमारी जाबून होते हैं हमारे पास दो जाबून है maxible है mandible है okay और जो उसके sockets होते हैं उसमें हमारे दांत present होते हैं so इस condition को हम thickodont केते हैं दूसरी जो condition है वो है dive iodont okay dive iodont टाइप अउडान्ट कंडिशन को हम किसको केते हैं हमारे पास two sets of teeth होते हैं एक तो हमारे बाज़बन में दानत आते हैं उनको हम temporary teeth केते हैं या deciduous teeth केते हैं या milk teeth केते हैं और फिर गिर जाते हैं और फिर हमारे पास परिमिनाट teeth आ जाते हैं जिनको हम adult tits भी कहते हैं, so हमारे पास जो milk tits होते हैं, वो 20 होते हैं, और जो परविनार tits होते हैं, वो 32 होते हैं, so बाइसपन में हमारे पास milk tits या deciduous tits या temporary tits आते हैं और फिर गिर जाते हैं, और वो 20 इन नंबर होते हैं, 20 इन नंबर होते हैं, फिर वो गिर जाते हैं, और उसके बाद हमारे 32 पर्विनाट टीट्स आते हैं, जितको हम adult टीट्स भी कहते हैं, और इस condition को हम dive iodont condition कहते हैं, तीसरे जो condition है वो हिटी रोडाट, हिटी रोडाट condition क्या होती हैं कि हमारे पास 4 types of teeth होते हैं, एक तो यहांपर incisor है, canine है, promolars होते हैं, और molars होते हैं, incis dental formula वो है, 2, 1, 2, 3, divided by 2, 1, 2, 3, यह divided by नहीं है, यह यहांपर line है, एसे याद रखना, into इसको 2 करना होता है, इनको यहांपर plus करना होता है, 2 plus 1 is 3, 3 plus 2 is 5, 5 plus 2 is, 5 plus 3 is 8, यहांपर भी इनको plus करना है, 2 plus 1 is 3, 3 plus 2 is 5, 5 plus 3 is 8, 8 plus 8 is 16, 16 into 2 is 32, तो, यह हमारे पास 32 परिविनर टीफ्स होते हैं, यहांपर जो human dentition है, वो ठीकोडान भी होता है, डाइफ़विनर भी होता है, ठीकोडान का मतलब यह हैं, कि हमारे टीफ्स, सौकेट्स आप जाबून में प्रजंट होते हैं, डाइफ़विनर टीफ्स होते हैं, एक तो milk ट छो गिर जाते हैं 20 होते उसके बाद हमारे पास परविन акку買 जाते हैं जो 32 होते हैं जिन nug को हम यहाँ पर एडल्येटिट भी इत है तो यह ड्यक्यन हो गई हुप अगर करे नंने बात करें थो हमारे पार एंजियों कि 2 1 2 3 2 1 2 3 into 2 मैंने आपको दिखाया कि यहां पर इनको भी प्लस करना है इनको भी प्लस पिर आपस में प्लस इंटो करना है तू वो 32 आते हैं ओके सो यहां पारे पास डेंटल फार्मॉला हो गई नेक्स्ट कोशन आप यहां पर देख सकते हूं विच वन आप दे फॉलोंग एनजाइमस केरीज आउट इनिशल सिटप इन डाइशन आफ मिलिक इन हुमेनिस जो मिलिक डाइशन होती हैं जब हम दूद पीते हैं या जब बच्चे दूद पीते हैं तो यहां पर मिलिक की होती हैं जो भी आप खाते हो उसकी डाइशन होती हैं तो डाइशन कोन करते हैं हमारे पास एंजाइमस होते हैं स्टामक में वो डाइशन करते हैं तो यहां पर इंशल सिटप डाइशन आफ मिलिक को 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 करता है को करता है एंजाइम रिनिन ओके एंजाइम रिनिन करता है ड आपको पता होगा कि जब हम खाना खाते हैं उसकी पहले डाइशन होती हैं डाइशन के बाद एबसॉप्शन होती हैं तो बलड में अबसॉर्ब होते हैं बलड फिर ट्रांस्पोर्ड करता हैं डिफरेंट बॉर्डी पॉर्ट्स को ये एनरजी हमारी जो फूर्ड में होती हैं गलिकोज फॉर्ड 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 फॉर् कुछ रहा है कि किस प्रोसेस से यह ट्राम सपोर्ट होता है तो फ्रिक्टोस में याद रखना फैसिलेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे यहां पर मैं आपको एक बात बोलूँगा कि जो हमारे पास pancreas होता है और जो हमारे पास गाल ब्लेडर होता है इनकी secretion यहां पर dudinum में चली जाती है एक duct के जरिए जिसका नाम है hypeto pancreatic duct याद रखना करता है वो čला जाता है किस न में पृटक्ट को होता है उसको डाइश्टि करने के लिए यहां पर जो हमारी pancreas secret करता है enzymes और gallblader वो किसमें चला जाता है dudinum में जब ये pancreas का duct जिसको हम pancreas duct केते हैं और जो gallblader का duct होता है और यहां पर liver की secretions भी इसी में आ जाती है gallblader, liver और pancreas की secretion यहां पर मिल जाती है एक जगा और ये फिर ऐक common duct बनाती हैं जो किसमें खुलता है dudinum में जब ये dudinum में खुलता है एक pipe ये दूदेनम में यहां पर मेरा पास duninum है यहां पर pipe आ गई है तो यहां पर एक duct होता है स्पिन्टर आफ OD हम उसी duct को केते है तो यहां पर ये pancreas है पंक्रियास की सिक्रिशन यहां से आई और यहां पर मेरे पास एक गाल बलेडर है गाल बलेडर की सिक्रिशन यहां पर आई और यहां मेरे पास लिवर है तो लिवर की सिक्रिशन भी यहां पर आई तो यहां पर लिवर की जो डक्ट होते हैं उसको हम हिपेटिक डक्ट केते हैं, और गाल बलेडर की डक्ट ये आपसे पहले मिलती हैं, तो ये common bile duct बनाती हैं, बहुत है important मैं आप पर बोर रहा हूँ, तो इन्होंने common bile duct बनाए, किस-किस ने common bile duct बनाई, एक तो डक्ट आप गाल बलेडर ने और duct आप लिवर ने, जिसको हम हिपेटिक डक्ट बोलते हैं, तो common bile duct बनी, तो यहाँ से पंक्रियास का duct आता है, पंक्रियास की duct आती है, उसको हम पंक्रियास की duct केते हैं, तो यहाँ पर common bile duct और पंक्रिया dieक्ट आप से मिलती हैं, वो बनाते हैं Heeto-Pancreatic duct, आप यह यह बहुत बड़ा कंसेप्ट है मैं आपको समझाया नेक्ष्ट कोश्चन आप यहां पर देख सकते हूं मैंने आपको बोला कि हमारे पास यहां पर बच्पन में 20 मिलिक टीट आते हैं फिर वो गिर जाते हैं और फिर नए 32 पर बच्पन में नहीं होते हैं उनका नाम क्या है नाम प्रिमोलर्स होता है उके प्रिमोलर्स यहां पर हमारे पास बच्पन में नहीं होते हैं तो फिर जब एडल्ट हम होते हैं एडल्ट के टाइम हमारे पास होते हैं उनका नाम में प्रिमोलर्स उके प्रिमोलर्स नेक्स्ट क्वेशन है यह डिसाडर्स का क्वेशन है एंजाइटी एंड इटिंग स्पाइसी फूर्स टुगधर इन अदर्वाइज नॉर्मल हुमेन में लिए टो इंडाजेशन एक यहां पर एक डिसाडर है इंडाजेशन तो यह किसके वज़े से होती है एक तो अगर आप में एंजाइटी है और अगर आप स्पाइसी फूर्स खाते हो तो आपको इंडाजेशन होगा नेक्स्ट यहां पर क्वेशन है यहां पर सिंबायाटिक माइक्रो आर्गनिसम्स का मतलब यह होते हैं कि जो आर्गनिसम्स हमको फाइदा पहुचाते हैं और उनको भी फाइदा होता है तो सिंबायाटिक माइक्रो आर्गनिसम्स का मतलब यही है तो इसका जो correct option है वो सीकम में, सीकम में यहां पर symbiotic micro organisms पाई जाते हैं, याद रखना Next question आप यहां पर देख सकते हो, which of the following gastric cells indirectly help erythropyosis erythropyosis का मतलब यहां पर है formation of RBCs, जह हमारे बलर में RBCs होते हैं, उनको बनाने को के थे हैं erythropyosis So, यहां पर gastric, कौन सी gastric cells यहां पर मदद करते हैं, erythropyosis में, indirectly मदद करते हैं, goblet cells, cheap cells, mucous cells, parietal cells So, the correct option is parietal cells Next question है, important question है, which of the following options best represent the enzyme composition of pancreatic juice मैंने अभी आपको pancreas दिखाया कि हमें pancreas होता है और वो अपनी secretion release करते हैं और उसको हम pancreatic juice केते हैं, ओके और यह juice यहां पर डूडिनम में चला जाता है, ओके, किसके डाक्ट के ज़रिये, हिपेटो pancreatic डाक्ट के ज़रिये वहां पर एक, यहां वहां पर एक, सुपिन टरफ ओरी होता है, जब वो अपन होता है, किसमें डूडिनम में तो pancreatic juice में कौन-कौन से enzymes होते हैं, जो फिडायशन में मदद करते हैं, तो यहां पर lipase भी होता है, amylase भी होता है, trypsinogen भी होता है, प्रो-carboxy peptides भी होता है, यहाद रखना, lipase, amylase, trypsinogen, pro-carboxy peptides भी होता है नेक्स्ट क्वेशन है, इन्दी सिटोमक, gastric acid is secreted by, जो gastric acid सिक्रेट होता है, यह कौन सी cells सिक्रेट करती हैं, पराइटल सेटिक सेल, प्याप्टिक सेल, गेश्टरन सिक्रेटिंग सेल, तो इसका जो correct option है, पराइटल सेल गेश्ट्रिक असर्स सिक्रेट करती हैं, क्योंकि में help करता है, यह जिए गेश्ट्रिक इसर्ड या गेश्ट्रिक जूस, नेक्स्ट क्वेशन है, इंपॉर्टंट क्वेशन है, तो इसमें भी इंज़ामि प्रजट होते हैं, आपको बोला है कि इन में से कौन सा ऑंज़ामि सेल्ट्रिक नहीं होता है, या दरता नियूक्ल 2-5400 अर independent भी devrait होता है फिर एंगड़ए होते हैं तुम्हें उसमें प्रहां पर कौन खौन में नहीं होते हैं टेशरु नहीं होते हैं क्योंकि मिलिक को डायश्टी करना है, रिनन तो होगा, और यहां पर पेपसिनोजिन भी होता है, लाइपेज भी होता है, next question आप यहांपर देख सकते हो important question बाइल सार्टस help in जो बाइल होता है बाइल सार्टस जो होते हैं बाइल में आपको बाइल सार्टस दिखेंगे बाइल रूबिन और विरिडिन तो यह बाइल सार्टस किस में मदद करते हैं यह याद रखना emulsification of fate में इमल्सिफिकेशन आफ फेट में ये मदद करते हैं कौन बाइल सार्टस बाइल सार्टस हमाले पास हैं बाइल रोबिन बाइल विरिडिन हैं और यहां पर किसमें मदद करते हैं इमल्सिफिकेशन आफ फेटस में तो याद रखना नेक्स्ट कॉशन आप यहां पर देख सकते हो फ्रॉम विच आप दी फॉलोइंग प्यपसिन इस सिक्रीट प्यपसिन यहां पर इन में से कौन सा सिक्रीट करता है लंगस सिटॉमक सिलिवरी स्बास्यस तो इसमें जो प्रेक्ट आप्शन है सिटॉमक में यहां पर प्यपसिन सिक्रीट होता है कौन प्यपसिन सिटॉमक में सिक्रीट होता है लंगस कोई यहां पर बात ही नहीं है तो सिलिवरी गलेंड्स अलग है सिलिवरी गलेंड्स सिलिवा सिक्रीट करते है celery gland, saliva secret करते हैं तो यहां पर इसका जो correct option है स्टाउमक साथ साथ हम absorption को भी continue कर रहे हैं absorption of glucose and amino acids occur by जो हमारे पास glucose है और amino acids है इनको हमने absorb करना है absorb करना है blood में फिर यह पहुंचाने है different organs में वहां पर cells में पहुंचाने है क्योंकि वहां पर उनका काम है ब्रेक करते हैं glucose को वहां से energy निकालते हैं तो यही हमारा motive होता है जब अब खाना खाते हैं खाने में क्या होता है कार्बोहेड्रिट होते हैं प्रोटिन होते हैं फेट्स होते हैं ग्लिकोज एक और खाना खाया उसकी federation हो गई फिर यहां पर absorption हो गई blood stream में आ गया blood जब carry करता है तो challenge में देता है challenge में इस glucose की glycolysis होते हैं उसके बाद यहां पर link reaction होती है फिर क्या होता है फिर क्या होता है क्रबस cycle होता है और electron transport chain होती है वहां पर हमको ATP मिलता है तो ATP हमारे energy है फिर हम काम करते है तो यह आपको idea होना चाहिए तो अगर हम glucose और amino acids की amino acids की बात करें तो यह absorption इनकी अगर हम बात करें तो यह active इनकी absorption होती है ओके इनकी active absorption होती है तो मैंने इसे पहले fructose की बात की fructose की मैंने बात की तो फ्रिक्टोस के यहांपर फैसिल्टेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे पेश्यो ट्रणनस्वोट का नेक्ष्ट कुएश्चन की अगर हम बात करें पाट आप बाइल जूस यूसफिल इन डाईएश्ट इस बाइल जूस की अगर हम बात करें उसमें यहाँ पर बाइल साल्ट सोते हैं उसमें आपका कुलिस्टराल होता है बाइल पिगमेंट्स होते हैं बाइल अरूबिन एन बाइल विरेडिन ओके तो यहां पर बाइल साल्ट जो होते हैं ओके यह हमको इमल्सिफिकेशन आफ फेट में मदद करते हैं तो अगर हम बाइल की बात करें ओके बाइल भी रिलीज होता है किसमें डूडिनम में क्योंकि जो बाइल होता है यह भी कहां से आता है जो यहिए कामन डाक्ट बनता है क्योंकि यह उसी में यहां पर एसमें होते ंस में ऊसमें किस में की टे प्रवाइल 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 प् ना कि जो बाइल होता है जो बाइल जूस होता है इसमें कोई भी एंजाइम नहीं होता है। यह याद रखना बहुत ही इंपॉर्टन पॉइंट है। यहां पर elementary canal होते हैं फिर यहां पर आपका stomach होता है उसके बाद small intestine large intestine is okay so यहां पर जो हमारे elementary canal है यहां पर इसमें smooth muscles होते हैं यहां पर एक question है vitamin is के उपर question the vitamin is essential for blood clotting blood clotting के लिए कुँ सा vitamin essential है तो याद रखना vitamin के यहां पर blood clotting के लिए essential होता है next one कुफारस cells are present in कुफारस cells कहां पर होती हैं liver pancreas small intestine thyroid gland so कुफारस cells liver में होती हैं याद रखना उसके बाद और एक question है protein deficiency leads to कवाशकर, cretinism, marasmus, both A and B protein deficiency यहां पर protein deficiency से कवाशकर भी होता है तो इसका चुकुरक्ट रखना और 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 ऑप्चन डी बोथ A and B कवाशकर भी होता हैं kritnessism भी होता है किसके deficiency के वज़ए से protein deficiency की वज़ए से next question यहां पर है, HCL leads hydrochloric acid, is secreted by zymogen cells, oxintic cells, peptic cells, nano-opties तो इसका जो कोड़क्टा ऑप्शन है वे ऑप्शन B Aboriginal cells इनी को हम Parital cells भी कहते हैं Parital cells या favorites öl के ACL को यहाँ पर सिक्रिट करते हैं किसमें स्टॉमक में याद रखना Parital cells को हम describe Cella in और जो हमारे पास peptic cells होते हैं प्रेप्टिक cells को हम chief cells भी कहते हैं और जो होते हैं इनको पता होगा सकर्वी होती हैं नेक्स्ट कॉशन आप यहां पर देख सकते हो जो टीथ का क्राउन होता है यह किस मतलब कौन इसको कवर करता है और यहां पर देख सकते हो the HCL in gastric use convertors जो हमारे gastric use में HCL होता है यह किसको convert करता है diaccharide to monosaccharide, pepsinogen to pepsin pro renin to renin, polypeptide to peptide, so यहाँ पर convert करता है pepsinogen to pepsin okay, pepsinogen to pepsin next question के अगर हम बात करें important question है enterokinase helps in the conversion of जो enterokinase होता है यह यहाँ पर कौन सा conversion करता है lactose to sucrose trypsinogen to trypsin, pepsinogen to pepsin protein to polypeptides so इसका चो correct option है option B, okay so option B के अगर हम बात करें तो यह trypsinogen को किसमे convert करता है trypsin में, okay यह यहाद रखना, बहुत important है so enterokinase trypsinogen को trypsin में convert करता है next question dash situmulate is the production of gastric juice in the stomach so जो gastric juice हमारे stomach में produce होता है okay so यह कौन सा यहाँ पर इन में से situmulate करता है okay production of gastric juice gastrin enterokinase renin digestion so इसका option एक करेक्ट है gastrin situmulate करता है production of gastric juice यहाँ पर गएक क्वेशन है a dental condition date is characterized by hypermineralization of teeth enamel due to excessive intake of dash the teeth often appear molted so यहाँ पर एक dental condition होती है जिसमें यहाँ पर hypermineralization होती है teeth के enamel की due to excessive intake of sodium calcium fluoride so जब आप excessive intake of fluoride लेते हो so यहाँ पर आपके teeth की mineralization होती है और आपका teeth यहाँ पर molted दिखता है next one dash is a characteristic feature of epithelial cells of the intestine जो epithelial cells intestine में होती है इन में एक characteristic feature होए वो क्या है glutus pilus bolus microvillai इन में microvillai होता है किसके लिए absorption के लिए याद रखना next question आप यहाँ पर देख सकते हूँ where do digestion of protein is takes place protein की digestion कहाँ पर होती है तो सिटाउक में भी होती है और समाल इंटेशनेंज में होती है next question की अगर हम बात करें what is emulsification emulsification हम किस होके थे मैंने आपको बोला कि जो हमारे पास bile होता है okay bile में क्या होता है कहते हैं emulsification हम कहते हैं जब हम जब मारे पास बड़े-बड़े fat molecules होते हैं जब हम इनको breakdown करते हैं किसमें small micelles में या small molecules में so converting large molecules into smaller molecules is known as emulsification और emulsification bile salts की मज़र से होती है next question आप यहाँ पर देख सकते हो which method is used for trono sport of amino acid पहले ही बोला है glucose का भी मैंने बोला fructose का भी मैंने बोला और amino acids का भी मैंने पहले ही बोला fructose का मैंने बोला facilitated diffusion होता है glucose और amino acids का मैंने बोला active transport तो यहाँ पर active transport नहीं है तो यहाँ पर amino acids का क्या आजाएगा ना आप दीज अगर active transport होता तो उसी को टिक मार नहीं थी तो glucose और aminosis का एक्रोट्रांस्पोर्ट होता है और fructose का यहाँ पर facilitated diffusion होता है next question आप यहाँ पर देख सकते हो which of the following enzymes participate in the digestion of proteins जो proteins की digestion होते हैं यहाँ पर कौन-कौन से enzymes participate करते हैं, trypsin, chymotrypsin, elastase, so तो इसका जो correct option है all of the apple, trypsin भी यहाँ पर digestion of proteins करता है और chymotrypsin भी और elastase भी elastase अगर आप याद नहीं रखोगे यह important नहीं है, लेकिन trypsin और chymotrypsin याद रखना कि यह proteins करते हैं, ओके यह याद रखना trypsin and chymotrypsin proteininus की dabartik dietion करता हैं गर हम polysecretents की pates की बात करें those nucleases doesi करते हैं okay अगर हम यहां पर बात करेंगे lactose की lactase digestion करता है और हम सक्रोज की बात करें तो सक्रेस digestion करता है okay easy है okay next question यहां पर आप देख सकते, which of the following statement is true trypsin breaks peptide bond and carboxylic end, lipases include only one pancreatic and lingual lipase, pyl salts are necessary for absorption of lipidus, elastic enzyme is used for digestion of lipidus, so option c is the correct option अभी मैंने बोला कि bile salts या हम पर absorption of lipids या phates के लिए necessary होते हैं कौन bile salts क्योंकि emulsification of phates करते हैं या lipids next question आप यहाँ पर देख सकते हो the enzyme enterokinase helps in जो enzyme enterokinase हैं यह कौन सा conversion करता है यह मैंने पहले भी बोला पहला question है लेकिन आपने वहाँ पर ध्यान नहीं दिया होगा यहाँ पर आप ध्यान दोगे क्योंकि यह अब neat में आया है okay neat पिछले साल के neat में आया है वहाँ पर यह neat नहीं लिखा था वहाँ पर ऐसे ही लिखा था लेकिन यहाँ पर यह neat में आया है पिछले साल जो enterokinase है और महाँ पर मैंने बोला था यह सबसे important point है the enzyme enterokinase helps in the conversion of trypsinogen to trypsin तो trypsinogen को कौन convert करता है trypsin में enterokinase next question आप यहां पर देख सकते हूँ यह भी NEET में आया है पिछले साल NEET में आया है identify the correct statement with reference to human-dietude system correct statement आपको इन चार में से बोलना है ilium is a highly coiled part, warimform appendix arises from dudinum ilium open is into small intestine, sirosa is the innermost layer of alimentary canal so यहां पर अगर हम ilium की बात करें yes, यह coiled होता है so यह correct option है, ilium coiled होता है अगर हम warimform appendix की बात करें, okay warimform appendix की बात करें, तो यह arise होता है C कम से, ना कि dudinum से इलियम उपन इंटर सुमाल इंटरस्टेइन नहीं एक पार्ट होता है सुमाल इंटरस्टेइन का ओके और यह लास्ट पार्ट होता है किसका सुमाल इंटरस्टेइन का यह सुमाल इंटरस्टेइन में उपन नहीं होता है क्योंकि यह खुद ही सुमाल इंटरस्टेइन होता है और यहां पर आपको वह वो राइंक किसके प्रटक्ट करते हैं किसकी गेस्ट्रोंटरियु ट्रक्टक की फ्रम वेरिस एंजाइम चीफ चल गॉब्लेट चल और ऑखिणिक चल डूदिनम सेल तो इसका चुछ पॉरेक्ट ऑप्शन है वह गॉब्लेट सेल को मुकस सेल भी कहते हैं म्यूख सेल बोई करते हैं कि उयुकाष सेल करते हैं हैं tailored प्रोटक्ति करते है इसे कौन प्रोटक्ति कारते हैं चीफ सेल को मैंने आपको और एक नाम दिया था ऑसा के और ऑप्सेल करिक सील्स का का दूसरा नम cheap cells है और अगर हम Peptic cells की बात करें यह secret करते हैं प्रो enzymes कौन-कौन से Peptinogen, Prorenin and lipases okay PPL, Peptinogen, Prorenin and Lipases और अगर हम यहां पर parotial cell की बात करें यह औकसंतिक cell की बात करें यह क्या factor okay जो responsible होता है किसके लिए absorption of vitamin b12 के लिए important point है important point है कि जो हमारी paratel cells होते हैं oxyntic cells यह एक तो hcl release करते हैं और intrinsic castle factor release करते हैं और वो किसके लिए important होता है for the absorption of vitamin b12 in human beings और जो mucos neck cells होते हैं या goblet cells होते हैं वो mucos produce करते हैं जो हमारे gIT को बचाता है from various enzymes like acl अगर हम peptic cells की बात करें या chief cells की बात करें यह हम पर क्या secret करते हैं यहां पर pro enzyme secret करते हैं pepsinogen protein and lipases next question आप यहां पर देख सकते हूँ one of the following is not an enzyme of digestive system इन में से एक enzyme digestive system का enzyme नहीं है trypsin तो है mlase भी है enterokinase भी है तो enterogastron यहां पर digestive system का enzyme नहीं है next question की अगर हम बात करें the moment in the gut wall are known is जो हमारी gut wall में moments होते हैं उनको हम कहके थे systole, diastole, metacronal, peristylysis तो उसको हम peristylysis केते हैं जो हमारी gut wall में momentous होती हैं यहां पर चौर options हैं आपको बुलना है कि humans में dental formula कौन से हैं तो मैंने पहले ही बोला था 2123 upon 2123 यह dental formula humans की होती हैं नेक्स्ट क्वेशन आप यहां पर देख सकते हो तो जो हमारे पास fatis होते हैं आपको पता हैं कि हमारे पास carbohydrates होते हैं fatis होते हैं और proteins होते हैं यह main तीन source है OK अगर हम fatis की बात करें fatis को हम पहले तोडते हैं किसमे डायसेकराइड और glycerol है यह यहां पर absorb हम कर सकते हैं जो हमने फेट को तोड़ा फेटी इस इसे इन glycerol तो यह absorb यहां पर बलड में नहीं होते हैं यह पहले लिंफ में absorb होते हैं फुस्ट यह लिंफ में absorb होते हैं बहुत important point है next question है important question है दसे structure which prevents the entry of food into the respiratory tract is आपको पता होगा कि हमारे पास there is to tract है रस्परी ट्रेक्ट है जो हमारे पास elementary कनाल हैं ओके तो यहां हमारे पास food pipe है जिसको हम इसो फेकस भी कहते हैं और हमारे पास wind pipe है जिसको हम tray क्या भी कहते हैं तो इनकी एक common opening होते हैं जिसको हम pharynx कहते हैं ओके common opening इनकी pharynx होते हैं लेकिन यहां पर वो question नहीं है यहांपर एक question है कि यहांपर पास suppose food pipe है और यहांपर इनकी common opening होते हैं यहांपर air भी होता है और water भी होता है तो अगर हम आयर को हमने किस में जाना है आयर को वींड पाइप में जाना है डिटिस्ट्रे क्या को अगर हम यहाँ पर आयर इंड फूड अगर हम फूड की बात करें फूड को फूड पाइप में जाना है याने इसोफेगस में तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो इस wind pipe को यहां पर एक किसम का डखन होता है जो यहां पर बचाता है food को इस wind pipe को में जाने से तो उसका नाम क्या होता है उसका नाम यहां पर epiglottis होता है तो गलाटिस हम किसको केते हैं गलाटिस यहां पर opening of यहां पर opening of ट्रेक्या को हम गलाटिस केते हैं और यहां पर एक डखन होता है उसको हम epiglottis केते हैं जो यहां पर बचाते हैं किसको food को यहां से जाने के लिए और यहां पर फैरेक किस यहां पर common opening होती है किसके common यहां पर